Bollywood में mithunchakraborty के आने से पहले Bollywood में दो ही ऐसे एक्टर थे जिनकी Hairstyle थोड़ी अलग हुआ करती थी, राजेश खन्ना और अमिताभ बच्चन। इनकी Hairstyle थोड़ी सी अलग थी और पब्लिक भी इनकी Hairstyle को पसंद करती थी, लेकिन इतना क्रेज नहीं था कि करोड़ों लोग उनकी Hairstyle को फॉलो करते। जबकि mithunchakraborty के आने के बाद और उनके सुपरस्टार बन जाने के बाद mithunchakraborty की Hairstyle इतनी ज़्यादा पॉपुलर हुई, इतनी ज़्यादा पॉपुलर हुई कि करोड़ों करोड़ों लोग mithunchakraborty बनकर घूमा करते थे। एक ज़माना था जब mithunchakraborty की Hairstyle, उनके जैसे कपड़े, उनके जैसे जूते उस दौर के युवा पहनकर अपने आप को हीरो समझते थे। और mithunchakraborty का फार्मूला ऐसा सुपरहिट हुआ कि Bollywood में आने वाले नए कलाकार भी mithunchakraborty की तरह Hairstyle और उनके जैसा कपड़े पहनने की कोशिश करते थे, जिससे पब्लिक के बीच mithunchakraborty की तरह ही उनकी भी एक छवि लोगों के दिमाग में बस जाए और वो भी सुपरहिट हो जाएं। जैसे कि Hairstyle की बात करें तो mithunchakraborty के बाद Bollywood के सबसे खूबसूरत हीरो jitendra ने mithunchakraborty से सीनियर होने के बावजूद भी अपनी Hairstyle चेंज कर दी थी, क्योंकि mithunchakraborty से वो काफ़ी प्रभावित हुए थे। उनके जैसा Hairstyle रखने के बाद उन्होंने अपनी डांसिंग को भी इम्प्रूव किया था। और एटीज़ में कंपटीशन इस कदर था कि jitendra ने mithunchakraborty की तरह Hairstyle रखने के बाद उनकी तरह कपड़े और जूते भी पहनने शुरू कर दिए थे और इसमें वो कामयाब भी हुए थे। तो ये था mithunchakraborty के स्टाइल का दबदबा। इसके बाद mithunchakraborty की तरह वेशभूषा बनाकर कुमार गौरव जैसे एक्टर भी Bollywood में आए और अपना करियर की शुरुआत की, लेकिन उनका करियर उतना ज़्यादा सुपरहिट नहीं रहा। इसके बाद जिसने mithunchakraborty की Hairstyle, उनके कपड़े पहनने का स्टाइल सबसे ज़्यादा copy किया, उसका नाम है govinda। govinda mithunchakraborty के शुरू से ही फ़ैन थे। उनको देखकर ही उन्होंने अपना डांसिंग करियर शुरू किया था और जल्द ही वो फिल्मों में सक्रिय हो गए थे। इसके बाद जब govinda Bollywood में आए तो उन्होंने दो चार सालों तक mithunchakraborty की तरह ही Hairstyle रखी और उनके जैसा कपड़े और जूते पहना करते थे, लेकिन बाद में govinda ने अपना स्टाइल चेंज कर दिया। इसके बाद एंट्री हुई चंकी पांडे की। चंकी पांडे ने भी mithunchakraborty की Hairstyle को खूब copy किया और कुछ सालों तक उन्होंने इस स्टाइल को फॉलो किया और इसके बाद उन्होंने अपनी ये Hairstyle कटवा दी, लेकिन mithunchakraborty ने कभी भी अपनी Hairstyle चेंज नहीं की। mithunchakraborty की स्टाइल का ये फार्मूला अभी रुकने वाला नहीं था और लास्ट एटीज़ में एंट्री हुई आमिर खान की। आमिर खान ने भी mithunchakraborty की तरह आकर्षक दिखने के लिए अपनी Hairstyle उनके जैसी रखी हुई थी, लेकिन बाद में उन्होंने भी अपनी Hairstyle को चेंज कर दिया। और इसके बाद फिर नाइन्टीज़ में भी mithunchakraborty के Hairstyle का फार्मूला सुपरहिट ही रहा। इसके बाद sahrukh khan आए। sahrukh khan ने भी शुरू शुरू में mithunchakraborty की तरह ही Hairstyle रखी हुई थी और उनसे इंस्पायर होकर ही उन्होंने एक Hairstyle की छवि बनाई थी और कुछ सालों तक अपनी Hairstyle को कायम रखने के बाद शाहरुख ने भी अपनी Hairstyle चेंज कर दी थी।
mithunchakraborty की hair style God gifted थी, उनके जैसा दिखना लोगों के लिए असंभव ही था। वो सिर्फ mithunchakraborty का ही चेहरा था जिस पे उनकी Hairstyle सबसे ज़्यादा खूबसूरत लगती थी। mithunchakraborty अपनी Hairstyle से इतना ज़्यादा प्रेम करते थे कि उन्होंने बहुत बड़ी से बड़ी फिल्में भी ठुकरा दी हैं जब डायरेक्टर्स ने उनके Hairstyle को कट करने के लिए कहा था। mithunchakraborty पूरी दुनिया का एकमात्र ऐसा एक्टर है जिसने एक ही Hairstyle में 400 से ज़्यादा फिल्में की हैं और उनमें 3 नेशनल अवार्ड भी हासिल किया है। mithunchakraborty अपने एक्सप्रेशन से ही सारा खेल दिखा जाया करते थे। आजकल के Actors तो अपनी एक्टिंग को ज़्यादा प्रभावी दिखाने के लिए कैरेक्टर की तरह अपना स्टाइल मेकअप करके बदला करते हैं ताकि वो ज़्यादा प्रभावित करें, जबकि mithunchakraborty अपने उसी Hairstyle और स्टाइल के साथ ही सिर्फ एक्टिंग और एक्सप्रेशन के ज़रिए ही कैरेक्टर को कन्विंसिंग बना दिया करते थे। ये था mithunchakraborty का जादू। तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को Subscribe कीजिए। Thank you.